क्या आप विटामिन सी की इंपॉर्टेंस को जानते हैं जो हमें खट्टे फलों से मिलता है, यानी कि सिट्रिक फ्रूट से हमें विटामिन सी हमें मिलता है, जो हमारी स्किन केयर और हेल्थ में बहुत ही अच्छा रोल निभाते हैं। क्या आप अपनी स्किन पर किसी तरह के विटामिन सी सीरम या फिर विटामिन सी मॉइस्चराइजर्स का यूज करते हैं? और अगर हाँ तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए कि आप किस विटामिन सी सीरम या फिर क्रीम का यूज अपनी स्किन केयर में करते हैं। विटामिन सी के जितने भी प्रोडक्ट्स होते हैं उन सब की कॉस्ट से, ये कितने कॉस्टली होते हैं उन सबसे हम अच्छी तरह से वाकिफ हैं। तो ये हमारे लिए जितना इम्पोर्टेंट होते हैं उसी के साथ ये बहुत ज्यादा कॉस्टली भी होते हैं, जो हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही सिंपल और सस्ता वाला विटामिन सी का एक होम रेमेडी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसकी हेल्प से आप अपनी स्किन का जो रेडिएंट ग्लो अचीव कर सकते हैं और अपनी स्किन को स्मूथ, सप्पल और ब्यूटीफुल बना सकते हैं इस सिंपल सी रेमेडी का यूज करके। इस रेमेडी में जितने भी इंग्रेडिएंट मैंने यूज किए हैं वो अभी आपके किचन में अवेलेबल हैं, जो बहुत सिंपल हैं। जितने सिंपल हैं उसी के साथ ये उतने पावरफुल हैं। एक मैजिकल रिजल्ट आपकी स्किन पर बहुत ही जल्दी से आएगा। तो केयरफुली आप मेरी इस वीडियो को पूरा एंटायर देखिए और इसमें बताए हुए ऑप्शंस का और ट्रिक्स का, टिप्स का केयरफुली आपने फॉलो करना है। तो चलिए लेट्स चेक आउट कि मैंने इसके लिए कौन-कौन से इंग्रेडिएंट जो यूज किए हैं। Hello friends, welcome back to my channel mom and the mirror. मैं हूं pooja, मैं स्वागत करती हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो सबसे पहले आप सब बताइए आप सब कैसे हैं। मैं उम्मीद करती हूं कि आप सब बहुत ज्यादा अच्छे होंगे और अपना बहुत सारा ध्यान भी रख रहे होंगे। मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसे सिंपल तरीके से और बहुत आसान चीजों से अपने स्किन का जो विटामिन सी, हाइड्रोलिक और जो कोलाजन का कंटेंट होता है आपकी स्किन पर, उसे कैसे बूस्टअप कर सकते हैं नेचुरली तरीके से। जब भी हम कोई होम रेमेडी या फिर प्रोडक्ट यूज करते हैं तो उनके साथ आपको पेशेंस से काम करना पड़ेगा, क्योंकि अगर किसी भी चीज में आपके पेशेंस होंगे और आपका ट्रस्ट होगा तो वो आपकी स्किन पर उतना ही वर्क करेगी। तो चलिए मैं बता देती हूँ कि वो पावरफुल इंग्रेडिएंट कौन से हैं जो मैंने आपके किचन में से यूज किए हैं। तो इनमें से किसी भी चीज को लेकर अगर आपको जरा सा भी डाउट है तो मेक श्योर आपको इसको यूज करने से पहले एक पैच टेस्ट जो है जरूर लेना है, ताकि आपकी स्किन पर किसी भी तरह का कोई भी रिएक्शन ना हो। तो अगर इसमें से कोई भी चीज आपकी स्किन को सूट नहीं करती तो मेरी आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि आपने उसको यूज नहीं करना है, उसको आप रिप्लेस करेंगे अनदर ऑप्शन से।
इस अमेजिंग फेस मास्क को बनाने के लिए आपने लेना है एक चम्मच योगर्ट यानी कि दही। उसमें पाया जाता है लैक्टिक एसिड और ऐसे बहुत सारे ब्यूटीफुल एसिड जो हमारी स्किन को रेडिएंट ग्लो प्रोवाइड करते हैं। Few drops of lemon juice आपने इसमें ऐड करना है। मिक्स करने के बाद इमीडिएटली आपने इसको अपने फेस पर अप्लाई कर लेना है, क्योंकि जो सिट्रिक एसिड होता है वो बहुत जल्दी ऑक्सीडाइज हो जाता है। और उससे पहले अपने फेस को अपने फेस वॉश की हेल्प से वॉश करना है और इसको पूरे फेस पर अप्लाई करना है। इसको अप्लाई करने के बाद आपको अपने फेस पर लिटिल बिट ईचिंग फील हो सकती है, ज़रा सी सेंसेशन जो आपकी स्किन पर फील होगी, लेकिन डोंट वरी, वो नॉर्मल है। इस ब्लीचिंग को करने के लिए। तो आपने इसको डाउट फ्री होकर यूज़ करना है, अपने पूरी स्किन पर अप्लाई करना है, लिव ऑन करना है पंद्रह से बीस मिनट के लिए। और हो सकता है अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आपकी स्किन पर इसको वॉश करने के बाद भी थोड़ी सी रेडनेस आपको दिखाई दे, लेकिन उसके बारे में आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो थोड़े टाइम में खुद ही नॉर्मल हो जाएगा। हल्के हाथों से मसाज करना है पंद्रह मिनट के बाद और इसको पूरी तरह से वॉश आउट कर देना है। उसके बाद आपने अपना एक मॉइस्चराइज़र यूज़ करना है, अपनी स्किन पर अप्लाई करना है, अच्छे से अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करना है और इसका जो एक ग्लो इफेक्ट आप मेरे फेस पर देख सकते हैं, बहुत ही जल्दी से आपके स्किन की ये जितनी भी डलनेस को रिमूव करेगा, डार्क स्पॉट्स को लाइटन अप करेगा, ब्राइटन अप करेगा आपकी स्किन कॉम्प्लेक्शन को और बहुत ही ज़्यादा निखार आपकी स्किन पर आने वाला है। इस ब्लीच को, इस facial को करने के बाद ये नेचुरल ब्लीच है आपकी स्किन में विटामिन सी के कॉन्टेंट को बूस्टअप करेगा।
तो ये थी मेरी बहुत ही सिंपल और आसान सी रेमेडी। विटामिन सी के कंटेंट को आप अपनी स्किन पर कैसे बूस्टअप कर सकते हैं, तो ज़रूर इस रेमेडी को यूज कीजिए। अगर हो सकता है आपकी स्किन पर ये एक बार के एप्लीकेशन से अपना रिजल्ट दिखाए या फिर आपको दो से तीन बार में ये रिजल्ट मिलेगा, लेकिन आप अपनी स्किन को एक रेडिएंट ग्लो अचीव करवा सकते हैं इस रेमेडी का यूज करके। ये एक नेचुरल ब्लीच है जो आपकी स्किन को नेचुरल तरीके से ब्लीच करेगा, सारी टैनिंग को दूर करेगा, डेड सेल्स को रिमूव करेगा, बहुत ही ज्यादा आपके स्किन पर एक रेडिएंट ग्लो को बढ़ाएगा, जिससे कि आपकी स्किन बहुत ही ज्यादा चमकदार हो जाएगी। पूरे जितने भी इश्यूज आपकी स्किन के साथ हो रहे थे वो अब खत्म हो जाएंगे इस रेमेडी को यूज करने के बाद। आपने पेशेंसली इस, इस जो रेमेडी को यूज करना है और इसका मतलब ये नहीं कि अगर आपको इस रेमेडी से असर होता है, ग्लो आता है आपके फेस पर, तो आप इसको रेगुलर यूज नहीं कर सकते, क्योंकि हमने इसमें जो है सिट्रिक एसिड का यूज किया है, यानी कि लेमन यूज किया है हमने। और जो योगर्ट है उसमें जो लैक्टिक एसिड होता है वो हमारी स्किन की इलास्टिसिटी जो होती है उसको बहुत ही ज्यादा बढ़ाता है, एक लचक को बढ़ाता है। जो सैगिंग स्किन, लटकती हुई स्किन को ये टाइट करने में हमारी हेल्प करता है। लेमन हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है, लेकिन उसको यूज करना बहुत जरूरी है एक मॉडरेशन में। अगर हम उसे रेगुलर यूज करेंगे बहुत ज्यादा क्वांटिटी में तो हमारी स्किन जो है लिटिल बिट ड्राई हो सकती है, आपकी स्किन को हार्म कर सकता है। इसे आपने वीकली एक से दो बार ही यूज करना है। वैसे तो मैं आपको बोलूंगी कि आप इसे स्टार्टिंग में दो बार यूज कीजिए, देन आप इसको धीरे धीरे एक टाइम यूज कीजिए वीकली। तो कैसा लगा मेरा ये वीडियो और इस रेमेडी को यूज करने के बाद आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा इस रेमेडी के साथ, मेरे साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा कमेंट सेक्शन में। तो मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपको अपना बहुत सारा ध्यान रखना है। जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए। मैं मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye, thanks for watching.